पंजाब के मुगा से देखने को मिला है जहां कबार का काम करके अपना जीवन वितीत करने वाली एक युवती की रातो रात किस्मत बदल गई मुगा की रहने वाली युवती ने रातो रात ही एक कडोर की लोटरी को चीत ली है आपको बता दे की रातो रात ही किस्मत बदल सी गई है और काफी खुश भी नज़र आई कबाल का काम करने वाली को लगी एक कडोड की लोटरी पंजाब स्टेट लोटरी ने बदल दी परिवार की किस्मत मोगा की बागा पुराना की महिला ने खरीदा था लोटरी का टिकेट हमने सपने में भी नहीं सोचा था छप पर फार कर मिलेगा इतना धन बदादे की ये बड़ी खबर पंजाब से सामने आई है जहां पंजाब के मुगा में एक युवती की रातो रात किस्मत ही बदल गए पंजाब स्टेट डियर सौ मासिक लाटरी ने कबार का काम करने वाली परिवार की रातो रात तकदीर बदल दी है बागा पुराना की रहने वाली घरीलू ग्रिहणी आशा रानी ने एक कड़ोर रुपया पहली बार जीता है जिहां आपको बता दे पहला इनाम उन्होंने जीता है मासिक लाटरी की खुश नसीब विजेता आशा ने आज पंजाब राज लाटरी विभाग के अधिकारियों के पास टिकेट और अन्य जरूरी दस्तावेज भी जमा करवा दिये है वहीं आपको बता दे कि पहला इनाम जीतने के बाद खुश नजर आ रही आशा ने कहा कि उसने कभी सपने में भी नहीं सोचा था कि वह इतने बड़ी राश्ती जीतेंगी उन्होंने नहीं सोचा था कि वह एक दिन करोड़ पती बन जाएंगी और आसा कि सारी आशाए पूरी होती नजर आई है आईए सुनते हैं उन्हीं के जुबानी की आखिर वो अपनी सारी खुश नसीबी को किस तरह बयान करती है आपकी जब लाटरी निकली तो आपको कैसा लगा आपको एक दाम से जब आपको पता जला बस मैं रहता एग समझें साड़े गुरुमाराजी ने कोई चमत कार कारता साड़े ना इसने बोटरी किस ने डाली थी ? बेटे ने बाइसी बड़ी बड़े बड़े बेटे ने आपके परिवार में कतने मैम बारह में पशाना हЙं कौन कोन आपके परिवार में ?दो बेटे है दो वोववा कोती है अपके पती, क्या खाम करते हैं आपके बती है, स्क्रायब ता काम करते है तो आपने कभी सोचा था पैसे मकान बनावाँगे बनने बनने दगोईनी बनावाँगे वो कहते हैं जब उपर वाला दीता है तो छपड फार के देता है और ऐसा ही एक नजारा मूगा से देखने को मिला जहां कबार का काम करने वाली एक युपती की रातो रात प्रिस्मत ही बदल सी गई यह आपको बता दे ही वो काफी खुश नज़र आई उनका साफ़तोर पर यह कहना है कि उन्होंने आज तक यह सोचा नहीं था कि एक दिन वो कडोर पती बन जाएंगी अभी के लिए इस खबर में इतना है बने रहे है बीस चार नियूस के साथ